Hello and welcome you all to my YouTube channel English Lovers. और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं modal auxiliaries should और would का प्रयोग हम sentences में कैसे करते हैं। सबसे पहले दो बातें मैं आपको बताना चाहता हूं modal auxiliaries के बारे में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, modal auxiliaries को कभी भी फॉर्म्स नहीं होते, जैसे कि मेन वर्ब्स को फॉर्म होते हैं, मान लो present form, past form, past participle, present participle, to infinitive, ये कौन से भी फॉर्म modal auxiliaries को नहीं होते। और नंबर दो, मॉडल ऑक्सिलरी कभी भी sentences में मेन वर्ब्स बोल के नहीं आते, वो हमेशा से ही मॉडल ऑक्सिलरी यानी कि हेल्पिंग वर्ब्स बोल के sentences में आते हैं। तो सबसे पहले हम should का प्रयोग sentences में कैसे करते हैं ये देखेंगे, और उसके बाद हम would का प्रयोग sentences में कैसे करते हैं ये देखेंगे। तो सबसे पहले हम should का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो sentences में modal auxiliaries should जब भी आता है वो इन्फिनिटिव के साथ आता है। इन्फिनिटिव यानी base form of the verb, जैसे कि should do, should watch, should go, should play etcetera. अगर आपको इसका sentences में ऐसा प्रोनाउंस के साथ यूज करना हो तो आप ये pronouns I, we, you, he, she, it, they और should और उसके बाद इन्फिनिटिव फॉर्म, ये अफर्मेटिव या पॉजिटिव सेंटेंस आप कह सकते हो। अगर आपको इसका निगेटिव सेंटेंस करना हो तो सिंपली आप नॉट ऐड कर दो should के आगे, या उसका कंट्रैक्टेड फॉर्म एन एपोस्ट्रोफ टी भी लिख सकते हो। तो I, we, you, he, she, it, they shouldn't do और shouldn't stop और shouldn't go etcetera in the same way. अभी हम इसका यूसेज देखते हैं sentences में एग्जैक्टली इसका प्रयोग कैसे करते हैं। Should का मीनिंग क्या होता है? Should का मीनिंग बहुत सारे sentences में अलग-अलग तरीके से should का यूज करते हैं, तो एग्जैक्टली क्या होता है वो मीनिंग हम देखते हैं। तो सबसे पहले should जो होता है, अगर आपको कहना हो you should do something, तो इसका क्या मतलब हुआ कि it is a good thing to do या it is the right thing to do. अगर आपको कोई कहे कि you should do something, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको ये करना चाहिए या आपके लिए ये बेहतर है, आपके लिए ये अच्छा है। फॉर एग्जाम्पल ये सेंटेंस देखो, Tom should go to bed earlier, he goes to bed very late and he is always tired. तो टॉम को जल्दी सोना चाहिए, should go यानी जल्दी सोना चाहिए, गो टू बेड। वो क्या करता है, he goes to bed very late, वो देर से सोता है और वो हमेशा ही थका हुआ लगता है। तो should go यानी उसको जल्दी सोना चाहिए, उसके लिए ये बेहतर है, अच्छा है। या फिर ये सेंटेंस देखो, it's a good film, you should go and see it. एक अच्छी फिल्म है, आपको जाकर देखनी चाहिए, आपके लिए अच्छा है, बेहतर है, आपको should go, okay, it's a good thing for you. या फिर ये sentence, when you play tennis you should always watch the ball. जब भी आप टेनिस खेलते हो तब आपको हमेशा बॉल की तरफ देखना चाहिए। तो शुड वॉच यानी कि it's a good thing to do या it's better thing to do. अगला जो यूसेज है शुड का वो है you should not do something. अगर हम ऐसा कहते हैं you should not do something तो इसका मीनिंग क्या होता है, ये अच्छी बात नहीं है आपके लिए। For example, Tom should not go to bed so late. So Tom को देर रात तक जागना नहीं चाहिए, उसको जल्दी सोना चाहिए, ये अच्छी बात नहीं है टॉम के लिए। या फिर you watch TV all the time, you shouldn't watch TV so much. हमेशा टीवी देखते रहते हो, टीवी इतना टीवी देखना अच्छी बात नहीं है, सो शुडंट वॉच, नहीं देखना चाहिए। अगला जो यूसेज है वो एक वर्ब है थिंक के साथ हम शुड यूज करते हैं। दो तीन पॉसिबिलिटीज है वो हम देखते हैं। सबसे पहले आई थिंक शुड, तो क्या मीनिंग होता है? For example, I think Jenny should buy some new clothes. I think मुझे लगता है, क्या लगता है? मुझे लगता है कि जेनी ने कुछ नए कपड़े खरीदने चाहिए। या फिर it's late, I think I should go home now. अभी देर हो रही है, मुझे लगता है, आई थिंक मुझे लगता है मुझे घर जाना चाहिए, शुड गो, ओके, जाना चाहिए। नेक्स्ट जो है थिंक हम निगेटिव ऐसा भी बोल सकते हैं, आई डोंट थिंक मुझे नहीं लगता, शुड के साथ हम आई डोंट थिंक बोल सकते हैं। जैसे कि sentence I don't think you should work so hard, I don't think मुझे नहीं लगता कि तुम्हें इतना काम करना चाहिए, ओके। या फिर I don't think we should go yet, it's too early, मुझे नहीं लगता कि हमें अभी जाना चाहिए, ये बहुत जल्दी हो रहा है, ओके, तो मुझे नहीं लगता, आई डोंट थिंक। या फिर हम क्वेश्चन, अ, पूछ सकते हो दूसरों को, जैसे कि डू यू थिंक शुड का यूज करके। For example, do you think I should buy this hat, क्या तुम्हें लगता है मुझे ये हैट खरीदनी चाहिए, क्या तुम्हें लगता है मुझे ये हैट खरीदनी चाहिए, शुड बाय खरीदनी चाहिए। या फिर what time do you think we should go home, तुम्हें क्या लगता है कि हमें कब घर जाना चाहिए, what time do you think we should go home. अभी हम मस्ट और शुड में क्या डिफरेंस है ये देखते हैं। मस्ट जो होता है वो शुड से स्ट्रांग होता है, तो सेंटेंसेस में हम देखते हैं it's a good film, you should go and see it. तो क्या मीनिंग हुआ, एक अच्छी फिल्म है, तुम्हें जाकर देखनी चाहिए। तो मैं सिंपली कह रहा हूं कि अच्छी फिल्म है, तुम्हें जाकर देखनी चाहिए। मगर जब मैं ये कहता हूं it's a fantastic film, you must go and see it, तो जब मैं कहता हूं यू मस्ट गो, तुम्हें जाना ही चाहिए, Okay, तो ये स्ट्रॉन्गर हुआ मस्ट गो। या फिर जब मैं कहता हूं you should apologise, तुम्हें माफी मांगनी चाहिए। ओके, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं सामने वाले से उसे माफी मांगनी चाहिए। मगर जब मैं कहता हूं you must apologise, तो यहां मैं ये कह रहा हूं कि तुम्हें माफी मांगनी ही चाहिए, तुम्हें और कोई चारा नहीं है, तुम्हें माफी मांगनी ही चाहिए। तो मस्ट ये स्ट्रॉन्गर हुआ, that is the difference. और एक बात है, नेक्स्ट हम देखते हैं another way to say should is ought to. हम ought to का प्रयोग should के बदले में कर सकते हैं। Ought to और should एक ही मीनिंग जैसा है, वो कैसे sentences में देखते हैं। It's a good film, you ought to go and see it. अच्छी फिल्म है, तुम्हें जाकर देखनी चाहिए, जैसा हमने पहले ये सेंटेंस में देखा। तो सिंपली आप जब कहते हो you ought to go, it means you should go, one and the same. Okay, और I think Carol ought to buy some new clothes, और Carol should buy some new clothes, one and the same, उसे कुछ नए कपड़े खरीदने चाहिए। और एक यहां यूज है, use should when something is not right और what we expect. Okay, तो जब भी कुछ अच्छा नहीं हो रहा हो, जब भी कुछ गलत हो रहा हो, तब हमें should का यूज करके वो बोलना चाहिए, या फिर हम कुछ एक्सपेक्ट करते हैं तो हमें should का यूज करना चाहिए। कैसे सेंटेंस में देखते हैं, the boy shouldn't be playing football at this time. तो shouldn't be playing, okay, something is not right. इस समय बच्चों को फुटबॉल नहीं खेलना चाहिए, they should be at school, उन्हें स्कूल में होना चाहिए। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि उन्हें स्कूल में होना चाहिए, तो should का यूज करते हैं। The price on this packet is wrong, इस पैकेट पर जो प्राइस लिखी है, कीमत लिखी है, वो गलत है। It should be twenty rupees not thirty rupees, वो ट्वेंटी रुपीज होनी चाहिए ना कि थर्टी रुपीज। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि प्राइस ट्वेंटी रुपीज होनी चाहिए। अगला जो यूसेज है should का, वो हैव के साथ है। Should plus have plus past participle of the verb, should have done, यानी कि it would have been the right thing to do, ऐसा करना चाहिए था, अगर ये करते तो ठीक रहता, मगर किया नहीं। For example, it was a great party last night, you should have come. कल रात पार्टी बहुत अच्छी थी, तुम्हें पार्टी को आना चाहिए था, you should have come, मगर तुम आए नहीं। और I am feeling sick, I shouldn't have eaten so much chocolate. मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे इतने सारे चॉकलेट नहीं खाने चाहिए थे, shouldn't have eaten. Okay, next is should do और should have done में क्या डिफरेंस है। Should do यानी ऐसा करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। Should have done यानी ऐसा करना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था। For example, you look tired, you should go to bed now. तुम थके हुए हो, तुम्हें जल्दी सोना चाहिए, should go to bed.
You went to bed very late last night, you should have gone to bed earlier. कल रात तुम देर से सो गए, तुम्हें जल्दी सोना चाहिए था। Should have gone, जल्दी सोना चाहिए था। Should indicates advice, opinion और रिकमेंडेशन। तो ये तीनों मीनिंग should के हो सकते हैं अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में। कैसे देखो, the government should do more to help homeless people. तो अगर कोई ऐसा कहता है कि गवर्नमेंट को ज्यादा करना चाहिए, ज्यादा कुछ करना चाहिए बेघर लोगों के लिए, होमलेस पीपल के लिए, तो ये उसका ओपिनियन हो सकता है। Should do इसका उसका पर्सनल ओपिनियन। या फिर आप होटल में खाना खा रहे हो, ऐसा सिचुएशन है और ऐसा डायलॉग हो सकता है, this soup is too salty, ये जो सूप है ये बहुत ही सॉल्टी है, you should send it back, तुम्हें फिर से ऑर्डर करनी चाहिए, ये भेज देना चाहिए। तो इसका मीनिंग यहां क्या हुआ, ये रिकमेंडेशन हुआ। या फिर you will catch cold if you go out like that, अगर ऐसे ही आप बाहर जाओगे तो आपको सर्दी हो जाएगी। I think you should take a hat, मुझे लगता है कि तुम्हें हैट लेकर जाना चाहिए। तो ये क्या हुआ, ये एडवाइस हुआ, मैं एडवाइस दे रहा हूं। तो should take indicates advice. Next use of should is should shows responsibility और duty on one's part. Okay, for example अगर मैं कहता हूं I should visit my parents more often, तो यहां मैं should विजिट ऐसा बोल के मैं मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज शो कर रहा हूं, मुझे मेरे पेरेंट्स को ज्यादा मिलना चाहिए। ओके, या फिर the student should study well to pass the exam, तो बच्चों को ज्यादा पढ़ाई करनी चाहिए अगर उन्हें एग्जाम पास होना हो। तो यहां should study indicates responsibility, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये उनकी ड्यूटी है। तो should study indicates responsibility और duty. Should also shows probability और पॉसिबिलिटी, ऐसा हो सकता है। ओके, या तो प्रेजेंट में या तो फ्यूचर में। For example, I enjoyed her first novel so the new one should be good. तो मैं, अ, ऐसा बोल रहा हूं कि मुझे उसका पहला नॉवेल अच्छा लगा, मैंने एंजॉय किया, तो मुझे ऐसा लगता है कि न्यू वन भी, जो दूसरा नॉवेल है वो भी अच्छा होगा। तो मैं ये ऐसा पॉसिबल है ऐसा सोच रहा हूं। या फिर have we got any apples, मैं किसी को पूछ रहा हूं और सामने से जवाब आता है there should be some in the fridge, so there is possibility, there is probability that there are some apples in the fridge. It's possibility, it's probability, it's not sure. Okay, should be. या फिर अगला जो यूज है should plus have plus past participle, इसका मीनिंग होता है ऑब्लिगेशन इन द पास्ट। तो पास्ट में कुछ तो ऑब्लिगेटरी था, कंपलसरी था। For example, he should have asked me before he took my bike. तो मेरी बाइक लेने से पहले उसने मुझे पूछना चाहिए था, तो इट वाज एन ऑब्लिगेशन। तो जब मैं ऐसा कहता हूं should have asked in the past, तो इसका मीनिंग होता है ऑब्लिगेशन, कंपलसरी, उसने मुझे पूछना ही चाहिए था। We should have taken a taxi when it rained. तो जब बारिश हो रही थी तब हमें टैक्सी में जाना चाहिए था। So it was obligatory, it was compulsory. या फिर अगला एक यूज है should plus have plus past participle. इसका मीनिंग होता है an expectation that something has happened. मैं ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि कुछ तो हुआ है या फिर कुछ तो होने वाला है, तो मैं should have plus PP past participle use कर सकता हूं। For example, if the flight was on time he should have arrived in Mumbai early this morning. अगर फ्लाइट समय पे आई होगी तो वो मुंबई आज सुबह जल्दी पहुंचा होगा। तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अगर फ्लाइट टाइम पे आई होगी तो वो मुंबई पहुंचा होगा, तो should have arrived, it's my expectation. या फिर the builders should have finished by the end of the week. तो जो बिल्डर्स है वो कुछ काम कर रहे हैं, तो ये एंड में, ये वीक के एंड में उन्होंने ये काम पूरा करना चाहिए, ऐसा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। Okay, should have plus PP. अभी हम मॉडल ऑक्सिलरी would का प्रयोग sentences में कैसे करते हैं ये देखते हैं। सबसे पहले हम उसका स्ट्रक्चर देखते हैं। तो क्या होता है स्ट्रक्चर? Would इन्फिनिटिव के साथ आता है। इन्फिनिटिव यानी base form of the verb. For example would like, would do. ये प्रोनाउंस के साथ, सभी प्रोनाउंस के साथ सेम तरीके से इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि I, we, you, he, she, it, would do, would like, would watch etcetera. अगर आपको नेगेटिव सेंटेंस करना हो तो सिंपली would के सामने नॉट लगा दो या contracted form of not N apostrophe T लगा दो, और सभी प्रोनाउंस के साथ वुडंट do और वुडंट लाइक और वुडंट वॉच एटसेट्रा। अभी इसके हम यूसेजेस देखते हैं। इसके दो प्रमुख यूसेज है, जैसे कि अगर हमें किसी को कुछ ऑफर करना हो या किसी को इनवाइट करना हो तो हम would का प्रयोग करते हैं। कैसे करते हैं देखो, would you like का मतलब ही होता है डू यू वांट. ओके, तो अगर हमें किसी को कुछ ऑफर करना है तो हम कहेंगे would you like. Okay, for example हम कहते हैं would you like some coffee. तो हम ऑफर कर रहे हैं किसी को, तो कॉफी ऑफर कर रहे हैं, तो हम कहते हैं would you like, या फिर would you like a chocolate. Okay, so instead of saying कि डू यू वांट अ चॉकलेट, हम कहते हैं would you like a chocolate. तो हम किसी को ऑफर कर रहे हैं चॉकलेट खाने के लिए। या फिर हम कहते हैं What would you like, tea और कॉफी? आप क्या पसंद करोगे, चाय या कॉफी? तो यहां भी हम किसी को ऑफर कर रहे हैं, तो would you like ये जो कंस्ट्रक्शन है ये हम यूज करते हैं ऑफर करने के लिए। या फिर अगर हमें किसी को इनवाइट करना हो तब भी हम would you like का प्रयोग करते हैं। जैसे कि would you like to go for a walk, तो हम किसी को कह रहे हैं, किसी को इनवाइट कर रहे हैं कि क्या आप वॉक करने के लिए चलोगे मेरे साथ, ओके। या फिर would you like to have dinner with us on Sunday, तो मैं किसी को इनवाइट कर रहा हूं कि क्या आप हमारे साथ संडे को डिनर करना पसंद करोगे, तो इनवाइट करने के लिए भी हम would you like का प्रयोग करते हैं। अगला जो यूज है would का वो है I would like. तो जब भी हमें कहना होता है I want, मुझे चाहिए, और हम बहुत ही पोलाइट है ये हमें, अ, शो करना होता है, इंडिकेट करना होता है, तो हम I would like कहते हैं। For example we say I am thirsty, I would like a drink. So exactly this is I would, it's contracted form. तो मुझे प्यास लगी है, मुझे पीने के लिए कुछ चाहिए। So this is when you say I would like, so ये क्या होता है, ये पोलाइट वे ऑफ सेइंग होता है I want, मुझे चाहिए। इंस्टेड ऑफ सेइंग मुझे चाहिए I want, आप कहते हो I would like in a polite way. और I would like some information about hotels please. तो आप किसी इंफॉर्मेशन सेंटर में गए हो और आप बोल रहे हो कि I would like some information, it means I want some information, मुझे कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए। दूसरा जो यूज है, use would to talk about things that happened regularly in the past. This is very important usage of would. बहुत बार ऐसा यूसेज हमें लिखने में दिखता है, बोलते समय भी हमें पता चलता है। तो ऐसी कुछ घटनाएं होती है जो पास्ट में रेगुलरली होती है, तो उसके लिए हम would का यूज करते हैं। या फिर कुछ कैरेक्टरिस्टिक बिहेवियर होता है, या फिर कुछ ऐसी हैबिट्स होती है, आदत होती है जो हमेशा से ही सही रहती है पास्ट में। Okay, so we use would to talk about things that happen regularly in the past. Past में रेगुलरली कुछ होता हो तो हम would का यूज करते हैं। जैसे कि whenever Arthur was angry he would walk out of the room. तो जब भी आर्थर को गुस्सा आता था तो वो रूम से बाहर चला जाता था, तो ये उसकी आदत थी, तो हमेशा वो ऐसा ही करता था। So would walk, okay, it happened regularly in the past. या फिर we would lend him money when he was unemployed. तो जब भी वो उसको कुछ रोजगार नहीं था, अनएम्प्लॉयड था, तब हम उसको पैसे देते थे। तो रेगुलरली ये पास में होता था, would lend, it happened regularly. या फिर during the war people would eat all kinds of things that we don't eat now.
तो जब युद्ध होता था तो युद्ध के समय लोग ऐसी बहुत सारी चीजें खाते थे जो चीजें हम अब हम नहीं खाते, तो would ईट। तो ये क्या था, रेगुलरली पास में ऐसा होता था। या फिर early passenger planes wouldn't hold more than 30 passengers. तो शुरुआती समय में जो कुछ पैसेंजर प्लेन्स का इन्वेंशन हुआ तो वो पैसेंजर प्लेन्स में 30 से ज्यादा यात्री सफर नहीं कर सकते थे। वुडंट होल्ड यानी कि नहीं सफर कर सकते थे in that way. Next is would और wouldn't is the past of will और वोंट। सो would जो है वो पास्ट फॉर्म है विल का और वुडंट जो है वो पास्ट फॉर्म है वोंट का। ये कब यूज करते हैं? जब हम डायरेक्ट स्पीच का इनडायरेक्ट स्पीच में लिखते हैं या फिर रिपोर्टेड स्पीच में लिखते हैं, तब हम इसका यूज करते हैं। जैसे कि सेंटेंसेस देखो, Tom says I will phone you on Sunday. तो ये क्या है? कंट्रैक्टेड फॉर्म ऑफ विल है, आई विल, आई, ओके। तो इसका रिपोर्टेड स्पीच जब हमें करना होता है तो हम कैसे करते हैं? Tom said he would, okay, actually it is he would, he would phone me on Sunday. तो ये would, ये जो हुआ past form. Next is Ann says I promise I won't be late. In present we say won't, okay, and in past what do we say? Reported speech में क्या बोलते हैं? Ann promised that she wouldn't be late. Okay, so here won't का wouldn't in the past. Next जो यूज है would का वो है wish के साथ। तो I wish would ये कंस्ट्रक्शन हम यूज करते हैं when we want something to happen, जब हम ऐसा सोचते हैं कि कुछ हो, या फिर when we want somebody to do something, या फिर हम ऐसा सोचते हैं कि कोई कुछ करे। ओके, सो uh, ये सेंटेंस देखो, I wish it would stop raining. तो मैं uh, ऐसी आशा करता हूं कि बारिश रुक जाए, बारिश हो रही और मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं ऐसा सोचता हूं कि बारिश रुक जाए, तो would stop, I wish it would stop. Next is I wish you wouldn't keep interrupting me. I wish, मैं ऐसी आशा करता हूं कि तुम मुझे इंटरप्ट करना बंद करो या तुम मुझे इंटरप्ट मत करो। When we want somebody to do something, you wouldn't keep, तुम मुझे इंटरप्ट नहीं करोगे, in that sense. Next is use would when we imagine a situation or action in the future. अगर हम कुछ इमेजिन करते हैं कोई सिचुएशन या कोई एक्शन इन द फ्यूचर, तो हम would का प्रयोग करते हैं। जैसे कि it would be nice to have a holiday but we can't afford it. अभी मैं क्या कर रहा हूं, जब मैं कह, कह रहा हूं it would be nice to have a holiday, तो इन फ्यूचर मैं ऐसा इमेजिन कर रहा हूं कि अगर हॉलीडे मिले तो अच्छा रहेगा, मगर मैं ये जानता हूं कि ये पॉसिबल नहीं है, I can't, we can't afford it. और I am not going to bed yet, मैं अभी सोने नहीं जा रहा हूं। आई एम नॉट टायर्ड, मैं नहीं थका हूं, एंड आई वुडंट स्लीप। तो ये सेंटेंस देखो, आई वुडंट स्लीप, तो मैं सो नहीं सकूंगा। तो मैं इमेजिन कर रहा हूं कोई सिचुएशन इन द फ्यूचर, तो मैं ये would का प्रयोग यहां कर रहा हूं। Next is use would have done, would plus have plus past participle when we imagine situations or actions in the past. अब भी हम इमेजिन करते हैं लेकिन इन द पास्ट इमेजिन करते हैं, तब हम क्या प्रयोग करते हैं, would have plus past participle. For example, they helped me a lot, उन्होंने मेरी बहुत मदद की। I don't know what I would have done without their help. Okay, I don't know, <clears throat> मैं नहीं बता सकता कि उनके बिना मैं क्या करता। What I would have done, तो मैं इमेजिन कर रहा हूं कि मैं कुछ नहीं कर पाता, in that sense what I would have done without their help, तो इमेजिन कर रहा हूं इन द पास्ट। या फिर I didn't go to bed, मैं हाँ, सोने नहीं गया। I was not tired, मैं थका नहीं था। So I wouldn't have slept, तो मैं सोने नहीं गया। तो मैं ऐसा सोच रहा हूं पास्ट में कि मैं सो नहीं सकता था, I wouldn't have slept because मैं थका नहीं हुआ था। तो जब हम इमेजिन करते हैं सिचुएशन इन द पास्ट, तब हम would have plus past participle का प्रयोग करते हैं। अगला जो यूसेज है would का वो है इफ के साथ। If plus past form of the verb और would हम कब यूज करते हैं, when we imagine a situation but do not expect it to happen. हम इमेजिन तो करते हैं कोई सिचुएशन मगर हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि ऐसा कुछ हो जाएगा, तब हम ये कंस्ट्रक्शन यूज करते हैं if plus past form would के साथ। और इसका मीनिंग जो होता है वो प्रेजेंट होता है, ना कि पास्ट। ओके, फॉर एग्जाम्पल देखो, what would you do if you won a million pounds. तो वन ये जो वर्ब है ये विन का पास्ट फॉर्म है, लेकिन यहां मीनिंग क्या है, what would you do, आप क्या करोगे अगर आपको मिलियन पाउंड्स मिल जाएंगे। ओके, तो मीनिंग हुआ यहां प्रेजेंट में, यहां if past form of the verb win का यूज किया गया है। Next is I'd be frightened if somebody pointed a gun at me. Okay, यहां भी pointed is the past form of the verb, if के साथ यूज किया गया है, लेकिन मीनिंग क्या है, I'd be frightened if somebody pointed a gun at me. अगर किसी ने बंदूक तान ली मुझ पर तो मैं डर जाऊंगा, मीनिंग प्रेजेंट में हुआ। Next sentence, if you were in my position what would you do. तो यहां भी इफ है, were past form of the verb है, लेकिन मीनिंग क्या है, अगर आप मेरी जगह होते तो आप क्या करते। Okay, what would you do, आप क्या करोगे अगर आप मेरी जगह रहोगे तो आप क्या करोगे, मीनिंग इन द प्रेजेंट। एक और एक बात है यहां ध्यान रखने वाली, Do not use would in the if part of the sentence. तो यहां जो इफ पार्ट होता है सेंटेंस का वहां would यूज नहीं करते, दूसरे पार्ट में यूज करते। जैसे कि ये सेंटेंस देखो, इफ आई वेर रिच, तो ये जो हुआ इफ आई वेर रिच, ये इफ पार्ट हुआ, I would have a yacht, तो यहां दूसरे पार्ट में would का यूज किया गया है, ना कि इफ पार्ट में। That is the important thing to remember. और जो लास्ट यूज है would का वो है use if plus had plus PP, यानी past participle of the verb. ये I would have plus past participle, ये कंस्ट्रक्शन है, if had plus past participle, I would have plus past participle, एक कंस्ट्रक्शन है। कब यूज करते हैं? When we talk about unreal situations in the past. Okay, unreal जो सिचुएशंस रियल नहीं होती, ऐसा संभव नहीं होता पास्ट में, तब हम ये कंस्ट्रक्शन यूज करते हैं। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है मगर डिफिकल्ट नहीं है, आपको ध्यान में रहेगा। सेंटेंस देखो, if I hadn't been so tired I would have gone out. Okay, pay attention, if I hadn't been so tired, अगर मैं इतना थका हुआ नहीं होता तो मैं बाहर जाता। I would have gone out, यानी कि मैं बाहर नहीं गया, मैं थका हुआ था। Okay, so unreal situation, would have gone out, unreal situation in the past, मैं बाहर नहीं गया। या फिर ये सेंटेंस देखो, if I had seen you, अगर मैं आपको देखता, इट मींस मैंने आपको देखा नहीं। Okay, I would have said hello, तो मैं आपको हेलो कहता, लेकिन मैंने आपको हेलो नहीं कहा। तो unreal situation in the past, तो ये construction had plus past participle of the verb और यहां would plus have plus past participle of the verb. तो ये सारे यूसेज है would के। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए, और अगर आप नए हैं मेरे YouTube Channel पे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.